Hello friends, welcome to Nazi's kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ urad dal ke pakode. ये एक tea time snack है जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हम लेंगे एक कप urad dal जो दो सौ ग्राम है। इसे चार घंटों के लिए भिगोएं। जार में पाव कप पानी, एक टीस्पून नमक डालकर अच्छे से पीस ले। एक बारीक कटी हुई प्याज, एक कटी हुई हरी मिर्च, एक टीस्पून बारीक कटे हुए करी पत्ते, एक टीस्पून बारीक कटा हुआ अदरक, एक टीस्पून ज़ीरा डालकर अच्छे से मिक्स करें। ये urad dal का बैटर है, इसमें तमाम कटी हुई चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स करें और दस मिनट के लिए साइड में रख दें। अब इसे मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई करें, वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन कलर हो चुके हैं। अब इसे डिश आउट कर लें। मैंने यहाँ सॉस लिया है, आप इसे कोई भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। हमारे गर्मा गर्म और नरम urad dal ke pakode खाने के लिए रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल ना भूलें।